हेलो दोस्तों, मैं sanju gupta, इस वीडियो में आपका स्वागत है।
दोस्तों, इस तरह का switch board आपको बाज़ार में बना बनाया मिल जाएगा, लेकिन इसमें जो connection किया गया है वो किस तरह से किया गया ये मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए, इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं एक indicator लगा हुआ है, यहाँ पर एक fan regulator लगा हुआ है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच switch लगा हुआ है, एक दो दो 5 pin socket लगा हुआ है। तो इसमें जो connection किया गया है वो किस तरह से किया गया पहले मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, इस switch का connection इस 5 pin socket से किया गया है, इस switch का connection इस 5 pin socket के साथ किया गया है और इस switch का connection इस fan regulator के साथ किया गया है। अब देखिए, इसमें ये वाला switch और ये वाला switch दोनों खाली है। ये वाला switch और ये वाला switch का connection बाहर की तरफ एक ट्यूबलाइट और एक बल्ब के लिए निकाला जाएगा। तो चलिए मैं इस switch board को खोल लेता हूँ। खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ इसमें connection किस तरह से किया गया है। देखिए, मैंने इसे खोल दिए हैं। अब आप देखिए, ये वाला जो है fan regulator है, ये वाला indicator है, एक दो तीन चार पाँच switch है। ये देखिए, ये 5 pin socket है और ये 5 pin socket है। अब इसका connection किस तरह से किया गया है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, इसमें जो ये switch है इसका connection इस 5 pin socket के साथ किया गया है, इस switch का connection इस 5 pin socket के साथ किया गया है और इस switch का connection इस fan regulator के साथ किया गया है। अब आप यहाँ पर देखिए, ये switch और ये switch, ये दोनों switch खाली है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें connection किस तरह से किया गया है। तो देखिए, जो ये काला वाला वायर है वो neutral का वायर है। तो देखिए, neutral का वायर यहाँ पर जोड़ा गया है तो indicator को यहाँ पर neutral मिल जाता है। अब देखिए, यहाँ से ये काला वाला वायर देखिए 5 pin socket के इस टर्न पर जोड़ा गया है, तो यहाँ पर 5 pin socket को neutral यहाँ पर मिल जाता है। अब यहाँ से देखिए, ये काला वाला वायर यहाँ से होते हुए इस 5 pin socket के इस वाले टर्न पर जोड़ा गया है, तो यहाँ पर इस 5 pin socket को neutral मिल जाता है। अब आप इसमें देखिए phase का connection किस तरह से किया गया है। तो देखिए, ये वाला वायर जो है ना phase का वायर है, तो ये देखिए यहाँ से वायर देखिए इस switch के नीचे टर्न पर जोड़ा गया है, यहाँ से फिर देखिए इस switch के नीचे टर्न में जोड़ा गया है, यहाँ से फिर देखिए यहाँ जोड़ा गया है, यहाँ से फिर देखिए यहाँ जोड़ा गया है और यहाँ से देखिए इस switch के नीचे टर्न में जोड़ा गया है और यहीं से phase का connection indicator को भी दिया गया है। तो इस तरह से indicator को phase और neutral दोनों मिल जाता है और indicator जलने लगता है।
अब आप यहाँ पर देखिए इस switch का connection इस 5 pin socket के साथ किया गया है। तो देखिए switch के ऊपर टर्मिनल से एक वायर देखिए 5 pin socket के इस टर्मिनल पर जोड़ दिया गया है। इसी तरह से इस switch का connection देखिए इस 5 pin socket के साथ किया गया है। इसमें भी देखिए switch के ऊपर वाले टर्मिनल से एक वायर इस 5 pin socket के इस वाले टर्मिनल पर जोड़ दिया गया है। अब आप यहाँ पर देखिए ये जो fan regulator है इसका connection देखिए इस switch के साथ किया गया है। देखिए यहाँ पर जो ये वायर है ये fan regulator में दो वायर होता है, तो उसमें से एक वायर को देखिए यहाँ से यहाँ जोड़ दिया गया है, यानी कि switch के ऊपर टर्मिनल पर इस वायर को जोड़ दिया गया है। अब आप यहाँ पर देखिए ये वाला switch और ये वाला switch ये दोनों खाली है। यहाँ से एक वायर बाहर निकाला जाएगा ट्यूबलाइट के लिए। देखिए यहाँ से phase जो है जब switch को ऑन करते हैं तो यहाँ जाता है और यहाँ से जो वायर बाहर निकलेगा वो phase का वायर कहलाएगा। उसी तरह से इसमें भी देखिए यहाँ से जो वायर बाहर की तरफ निकाला जाएगा बल्ब के लिए, जब switch को ऑन करेंगे तो phase यहाँ से यहाँ जाएगा और यहाँ से बल्ब को phase मिल जाएगा। अब आप यहाँ पर देखिए ये जो वायर है ये phase का वायर कहलाएगा, क्योंकि switch को ऑन करेंगे तो phase यहाँ से यहाँ आ जाएगा और इस वायर के द्वारा देखिए ये regulator के द्वारा ये phase बाहर की तरफ निकल जाएगा। ट्यूबलाइट के लिए, बल्ब के लिए और पंखे के लिए neutral connection कहाँ से देना है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए आप यहाँ से देखिए, या फिर आप इसमें से कहीं से इस वायर में से जहाँ से काट करके, जैसे कहीं से भी ये neutral का वायर आपको आ रहा है इसमें, वहाँ से आप कटिंग करके आप बल्ब को, ट्यूबलाइट को और पंखे को neutral connection दे सकते हैं। इस तरह से ये connection पूरा हो जाता है। लेकिन कुछ लोगों के घर में अर्थिंग का connection होता है, तो अर्थिंग का connection किस तरह से किया जाता है वो भी मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ। देखिए मैंने इसमें अर्थिंग का connection कर दिए हैं। इसमें आप देख सकते हैं जो 5 पिन socket का ऊपर वाला टर्मिनल है, ये बड़ा वाला, यहाँ से एक वायर देखिए दूसरे 5 pin socket के ऊपर टर्मिनल जोड़ा गया और देखिए इस तरह से आपको अर्थिंग का जो है वायर इसमें जोड़ देना है। तो इस तरह से अर्थिंग का connection भी पूरा हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और जिन दोस्तों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।